आधुनिकता का युग है और इंसान आज काफ़ी तरक्की कर चुका है, लेकिन आज भी दुनिया में ऐसी बहुत सी चीज़ें मौजूद हैं जो क्यों और कैसे बनाई गई थीं आज भी समझ पाना बेहद मुश्किल है। इनके संबंध में विज्ञान के पास आज भी कई जानकारी अद्भुत रहस्यों से भरी पड़ी हैं। फिर चाहे गीज़ा के पिरामिड हों या चीन की दीवार, इनका निर्माण कैसे किया गया वो भी उस समय जब कोई सुविधाएं नहीं थीं। कुछ ऐसी ही है चीन की Hanging monastery. चीन के शानसी प्रांत में बने इस मंदिर का निर्माण लगभग पंद्रह सौ साल पहले हुआ। यह मंदिर बौद्ध ताओ और कन्फ्यूशियस शैली का मिश्रण है। इस मंदिर को दूर से देखने पर ऐसा लगता है मानो ये पहाड़ों पर लटका हुआ है, जैसे एक हवा का झोंका ही इस इमारत को गिरा देगा। लेकिन ये आश्चर्य की बात है कि इतने सालों के बाद भी ये मंदिर वैसा का वैसा ही है। यह मंदिर एक विशेष प्रकार की मजबूत और लचीली लकड़ियों से बना है। इसी वजह से यह मंदिर इतनी आपदाओं के बावजूद आज मजबूत है। कहते हैं कि पंद्रह सौ साल पुराने मंदिर को यहाँ इसलिए बनाया गया था कि मंदिर बाढ़ से प्रभावित नहीं हो और बारिश और तूफान से भी बचा रहे। इस मंदिर को पूरी दुनिया में Hanging monastery के नाम से जाना जाता है। आज ये चाइनीज़ आर्किटेक्चर का अध्ययन करने वाले लोगों के लिए ये प्रमुख जगह के रूप में प्रसिद्ध है। ये ज़मीन से करीब पचहत्तर फीट ऊपर है। मंदिर में करीब चालीस अलग-अलग हॉल हैं और वे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। मंदिर में कई प्राचीन मूर्तियां भी रखी गई हैं। चीन के डेंटोंग क्षेत्र में यह मंदिर टूरिस्टों का प्रमुख आकर्षण केंद्र है। यह मंदिर केवल इसलिए प्रसिद्ध नहीं है कि यह पहाड़ की ऊंचाई पर बना हुआ है, बल्कि यह मंदिर अपने धार्मिक महत्वों की वजह से भी प्रसिद्ध है। मंदिर को देखने के लिए एशिया के कई देशों के अलावा यूरोप से भी पर्यटक पहुंचते हैं। यहाँ पहुंचने का रास्ता लकड़ी और लोहे की सीढ़ियों से बना है। video देखने के लिए धन्यवाद। video अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें। नए video के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। The unknown.